हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। सुपरस्टार पाखी हेगड़े जी की दो बेटियां हैं, ये शायद आप लोगों को पता होगी, पर बहुत से लोगों को ये पता नहीं होगा कि पाखी हेगड़े जी की दोनों बेटियां क्या काम करती हैं, महीने का कितना कमाती हैं, उनका डेट ऑफ बर्थ क्या है, उनका नाम क्या है, या फिर कौन सी फिल्म या एल्बम कर चुकी हैं। ये सारे सवालों का जवाब मैं इस विडियो में देने वाली हूँ, तो विडियो में अंत तक बने रहिएगा। तो बिना देर किए चलिए बढ़ते हम अपने टॉपिक के तरफ। सबसे पहले बात करेंगे पाखी जी की बड़ी बेटी यानी आशना हेगड़े जी के बारे में। आशना हेगड़े जी का जन्म 8 फरवरी उन्नीस सौ पंचानवे का है। इनकी उम्र अभी लगभग छब्बीस सत्ताईस साल है। आशना हेगड़े जी ग्रेजुएट हैं। आशना का पढ़ाई लिखाई सभी मुंबई में हुआ है, क्योंकि आशना हेगड़े का होम टाउन ही मुंबई है। वैसे तो अभी इंडिया में टिकटॉक बंद हो गया है, पर आशना हेगड़े पहली बार सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आई थी तो वो टिकटॉक ही था। अभी आशना हेगड़े यूट्यूबर हैं, मतलब कि आशना हेगड़े का एक यूट्यूब पर चैनल है, ब्लॉगिंग चैनल है। उनके चैनल पर सात लाख से ऊपर के सब्सक्राइबर हैं। महीने में दो तीन ब्लॉगिंग वीडियो डालती हैं। अगर आप लोग आशना हेगड़े का ब्लॉगिंग वीडियो देखना चाहते हैं तो सबसे पहले बता देते हैं कि उनकी सभी वीडियो इंग्लिश में है। वो अपने पूरे वीडियो में इंग्लिश ही बोलती हैं। बात करते हैं आशना हेगड़े की यूट्यूब चैनल से कमाई की, तो किसी भी यूट्यूब चैनल का मंथली कमाई फिक्स नहीं होती है। वैसे आशना हेगड़े के कई सारे वीडियो पे मिलियन व्यूज के पार हैं, तो उस पे लाखों से ऊपर की कमाई ऑफ कोर्स हो सकती है। किसी वीडियो पे मिलियन व्यूज से थोड़ा कम है तो उस पे लाख से थोड़ा नीचे की कमाई आप समझ सकते हैं। बट आशना जी के हर वीडियो पे लाखों के ऊपर की कमाई होती है, ये बात सच है। और आशना हेगड़े अपने वीडियो में प्रोडक्ट्स की भी प्रमोशन करते रहती हैं, तो उनसे भी उनको लाख से ऊपर की कमाई हो जाती है। बात करते हैं पाखी जी की दूसरी बेटी के बारे में। इनका नाम है खुशी हेगड़े। खुशी का जन्म 22 अक्टूबर 2001 का है, उम्र लगभग 20 साल। खुशी हेगड़े का भी एजुकेशन मुंबई में हुआ है। खुशी हेगड़े भी पहले टिकटॉक पे वीडियो बनाती थी अपनी बहन के साथ। इन दोनों बहनों का टिकटॉक पे सेवन मिलियन से ज़्यादा के फॉलोवर्स थे। अभी खुशी हेगड़े मॉडलिंग करती हैं, बड़े-बड़े कंपनियों की एड्स करती हैं, जैसे कि मिंत्रा, फ्लिपकार्ट, मैक्स, बहुत सारे ब्यूटी प्रोडक्ट्स का भी ऐड करती हैं। ब्यूटी प्रोडक्ट्स ऐड के लिए आठ से दस लाख रुपए चार्ज करती हैं और एक कपड़े के ऐड के लिए चार से पाँच लाख रुपए चार्ज करती हैं। ओवरऑल खुशी हेगड़े की महीने की कमाई पचास से सत्तर लाख रुपए है। बात करते हैं दोनों बहनों की फिल्म या एल्बम के बारे में। खुशी हेगड़े या फिर आशना हेगड़े दोनों भी अभी तक फिल्म नहीं की हैं, पर बहुत जल्दी करेंगी, ये बात उनके मम्मी ने खुद एक इंटरव्यू में कहा है। पर बॉलीवुड या साउथ की मूवी करेंगी, भोजपुरी नहीं करेंगी, ये बात की मैं गारंटी लेती हूँ, क्योंकि इन दोनों का हर वीडियो हर इंटरव्यू इंग्लिश में था, तो भोजपुरी तो ना के बराबर है। बात करते हैं इनके एल्बम के बारे में। आशना हेगड़े और खुशी हेगड़े दोनों बहन मिलकर एक एल्बम की है, गुजराती एल्बम, जिसको गाए थे मीका सिंह। गाना था सोनी गुजरातनी।
Aashna Hegde खुद अकेले एक एल्बम की थी। गाना था कॉल वेटिंग, जिसको गाई थी सिंगर सोना महापत्रा। एक रिपोर्ट के अनुसार Aashna Hegde एक एल्बम के लिए एक करोड़ रुपया चार्ज की थी। हो भी सकता है क्योंकि इनका गाना जी म्यूजिक कंपनी से रिलीज हुआ था। Aashna Hegde अब तक आधा दर्जन एल्बम कर चुकी हैं। इनके सभी गाने सुपर हिट हैं। हमारे भोजपुरी में लोग इन्हें कम जानते हैं, but Aashna Hegde superhit actress बन चुकी हैं। खुशी हेगड़े सुपरहिट मॉडल बन चुकी हैं। पाखी हेगड़े जी अपने दोनों बेटियों पे बहुत प्राउड फील करती हैं, करना भी चाहिए। सो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है हमारी जानकारी आपको अच्छी लगी हो। पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम इसी तरह का इंटरेस्टिंग और जानकारी भरा वीडियो आप लोगों के लिए लेके आते हैं और आते भी रहेंगे। Thank you for watching. Bye bye, take care.